उत्तर प्रदेश में योगी सरकार बनने के बाद बड़े बड़े भूमाफियाओं और अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है और बस्ती में इसी तरीके से एक बड़े राजघराने परिवार और पूर्व विधायक और पूर्व मंत्री के परिवार का एक बड़ा ज़मीन का स्कैम सामने आया है, जिसको लेकर बस्ती के तहसील में हड़कंप मचा हुआ है कि इतना बड़ा घोटाला ज़मीनों का इस परिवार की तरफ से किया गया है और कैसे इस बात की जानकारी लोगों को नहीं हो पाई और जो लोग इस पूरे घोटाले में शामिल थे उनके ऊपर भी अब तलवार लटक रही है। मैं जिस जगह खड़ा हूँ, आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये जो जितनी भी दूरी तक आप दूर तक आपकी नज़र जाएगी, ये सारी ज़मीनें सीलिंग एक्ट के तहत एक ट्रस्ट के नाम करवा दी गई थी। मतलब ये सारी ज़मीनें सरकार के आ, आ, सरकार को जाने वाली थी, लेकिन पूर्व विधायक जो यहाँ के रह चुके हैं खेसरहा से आदित्य विक्रम सिंह, उन्होंने एक आरोप है कि उन्होंने एक फर्जी ट्रस्ट बनाकर और इन सारी ज़मीनों को उस ट्रस्ट के नाम करवा लिया था। तीस साल पहले लगभग ये पूरा तीस से पैंतीस साल पहले ये पूरा मामला हुआ था और उसके बाद जब 2016 में अभिलेखों में हेर फेर करने के बाद ये जो पूरी ज़मीन आप मेरे पीछे देख रहे हैं, लगभग दो सौ से अधिक बिस्सा ये पूरी ज़मीनें हैं, चौदह हेक्टेयर से अधिक ये पूरी ज़मीनें हैं और ये सारी ज़मीनें सीलिंग एक्ट के तहत सरकार को जाने वाली थी, लेकिन एक ट्रस्ट बना के आदित्य विक्रम सिंह का इसमें नाम आया है, जो पूर्व विधायक रह चुके हैं और आठदमा स्टेट भी हैं। उन्होंने ट्रस्ट के नाम इस पूरी ज़मीन को करा लिया था और ट्रस्ट का जो नाम था भगवान विष्णु देवालय नाम से ये ट्रस्ट बनाया गया था, लेकिन इस ट्रस्ट पे भी अब सवाल खड़े हो रहे हैं। आरोप है कि ये ट्रस्ट भी फर्जी था। उसके बाद ये सारे सारी ज़मीनों को 2016 में अभिलेखों में हेराफेरी करके आदित्य विक्रम सिंह ने अपने नाम करा लिया और उसके बाद इस पूरी ज़मीन की खरीद फरोख्त शुरू हो गई और ज़मीन को बेचा भी जाने लगा। तो इस इस तरीके से एक बड़ा फर्जीवाड़ा यहाँ पर किया गया है। आ, करोड़ों की ज़मीनों का यहाँ पर फर्जी ट्रस्ट के नाम पे, जिस ट्रस्ट का कोई अस्तित्व नहीं है, वो फर्जी है और अभिलेखों में हेराफेरी करके आदित्य विक्रम सिंह सहित छः लोग खुद इस खत अभिलेखों में खुद अपना नाम दर्ज करा लिया, जो कि नियम विरुद्ध है। एक ट्रस्ट की ज़मीन को, किसी भी ट्रस्ट की ज़मीन की खरीद फरोख्त नहीं हो सकती है, लेकिन पूर्व विधायक आदित्य विक्रम सिंह सहित उनके परिवार के छः लोगों के का नाम 2016 में ये अपने इस इस पूरी ज़मीन को दर्ज करा लिया। उसके बाद 2017 के बाद से इस ज़मीन की को बेचा भी जाने लगा। और जब इस पूरे मामले की स्थानीय नागरिक हैं नितेश सिंह ने शिकायत की, तब इसका पूरा पूरी जांच हुई, विस्तृत जांच हुई और विस्तृत जांच में ये खुलासा हुआ कि ट्रस्ट की ज़मीन का जो ट्रस्ट की ज़मीन के ट्रस्ट के नाम जो ये पूरी ज़मीन थी, उन उसको अपने नाम खुद दर्ज करवाने के लिए आदित्य विक्रम सिंह ने अभिलेखों में फर्जीवाड़ा किया और उसके बाद ट्रस्ट का नाम खारिज करके वो खुद खतौनी में इस ज़मीन जो गाटा संख्या है उसमें खुद काबिज हो गए और उसके बाद इसको बेचना भी शुरू कर दिया। करोड़ों का इसमें उन्होंने फर्जीवाड़ा किया है, करोड़ों रुपए का इसमें ट्रस्ट को नुकसान हुआ है और इस पूरे मामले को लेके अब जिला प्रशासन कार्रवाई के मूड में आ गया है और जिलाधिकारी के द्वारा इस पूरे प्रकरण की जांच कराई गई थी और अब इस पूरे मामले में खुलासा हो चुका है कि किस तरीके से एक पूर्व विधायक ने अपने अपने पद का दुरुपयोग करते हुए ट्रस्ट के नाम की ज़मीन को फर्जी ट्रस्ट जिसको बताया जा रहा है कि फर्जी ट्रस्ट है, उसकी ज़मीन को पहले अपने नाम कराया, फिर उसके बाद इन ज़मीनों का उन्होंने कारोबार शुरू कर दिया। तो एक बड़ा ये मामला है और ये जो आदित्य विक्रम सिंह हैं, जो आठमा स्टेट हैं, उनके पिता पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं, कई बार, दो बार पूर्व मंत्री रह चुके हैं दिवाकर विक्रम सिंह, उनसे जुड़ा ये मामला है और उनके जो बेटे हैं वो एक बार विधायक रह चुके हैं, उन्होंने ये पूरा फर्जीवाड़ा किया है और इस फर्जीवाड़े के खुलासे के बाद हड़कंप मचा हुआ है। ये बहुत बड़ा ज़मीन का स्कैम यहाँ पर पूर्व विधायक के द्वारा किया गया है, जिसको लेकर अब जांच पूरी हो चुकी है। अब इस पूरे मामले पे बस्ती जिलाधिकारी की तरफ से कार्रवाई होनी बाकी है। ABP Ganga के लिए बस्ती से सतीश श्रीवास्तव।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।